ओम महालक्ष्मय नमो नमः। धनतेरस पर सात चीजें खरीदना बेहद लाभकारी, खूब बढ़ेगी सुख समृद्धि। दोस्तों, इस साल 10 नवंबर के दिन धनतेरस का पावन पर्व मनाया जाएगा। धनतेरस पर इस बार बेहद ही दुर्लभ संयोग बन रहे हैं, जिस वजह से इस दिन खरीदारी करना बेहद शुभ रहने वाला है। मान्यता है कि इस दिन खरीदा गया सामान घर की सुख समृद्धि को बढ़ाता है। वही धनतेरस पर कुछ चीजों की खरीदारी करने से आर्थिक स्थिति बेहतर होती है और दरिद्रता से छुटकारा मिलता है। आइए जानते हैं धनतेरस पर क्या-क्या खरीदना रहेगा शुभ। दोस्तों, धनतेरस पर जो चीजें खरीदनी चाहिए उस लिस्ट में सबसे पहली चीज है सोना। धनतेरस पर सोना खरीदना फलदायक माना जाता है। इससे घर में सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। दूसरी जो चीज जो धनतेरस पर खरीदनी चाहिए वो है झाड़ू। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना चाहिए। इस दिन झाड़ू खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। तीसरी जो चीज जो धनतेरस पर खरीदनी चाहिए वो है चांदी। चांदी या चांदी से बने आभूषण धनतेरस पर खरीदना अति शुभ होता है। चौथी जो चीज जो धनतेरस पर खरीदनी है वो है वाहन। अगर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी चल रही है तो आप धनतेरस पर वाहन भी खरीद सकते हैं। पांचवी जो चीज जो आप धनतेरस पर खरीद सकते हैं वो है जमीन। धनतेरस पर जमीन या जमीन से जुड़े सौदा करना भी सुख समृद्धि में वृद्धि करता है। अगली जो चीज जो धनतेरस पर खरीदना शुभ रहेगा वो है साबुत धनिया। वही अगर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है तो आप धनतेरस पर साबुत धनिया खरीद सकते हैं। इससे आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। अगली जो चीज जो धनतेरस पर खरीदना शुभ रहेगा वो है कुबेर यंत्र। अपने घर का सुख सौभाग्य बढ़ाना चाहते हैं तो धनतेरस पर कुबेर यंत्र आप खरीद सकते हैं। आप सभी को धनतेरस और दिवाली की शुभकामनाएं। धन्यवाद।